हर हर महादेव, देवों के देव महादेव जी के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। माता गौरा पार्वती के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। गणपति ललनवा के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। सब गुरु भाई बहनों के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। माता पिता के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। सब देवी देवताओं के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। गुरु भाई बहन, मैं एक कथा सुनाने जा रही हूँ, इस कथा को पूरा सुनिए और रह जानिए। आधी नहीं, आधी सुनने में शिव गुरु का अपमानित होती है और पूरा सुनने में ज्ञान होती है, इसलिए कथा को पूरा सुनिए और रह जानिए। हर हर महादेव, घर घर महादेव। गुरु भाई बहन, एक राजा थे और उनकी दो रानी थी। एक रानी फूलमती और एक रानी कलावती। उनकी दो रानी थी। तो जो फूलमती थी वो बड़ी रानी थी और कलावती थी वो छोटी रानी थी। तो जो कलावती थी उसको तीन पुत्र थे, जो बड़ी रानी थी उसको तीन पुत्र थे और जो छोटी रानी थी उसको दो पुत्र थे। तो जो बड़ी रानी का तीन पुत्र थे और छोटी रानी का दो पुत्र, तो राजा साहब दोनों रानी को उतना ही प्यार करते थे जितना कि छोटी रानी को उतना ही बड़ी रानी बड़ी रानी को। और वो जो बड़ी रानी थी वो घर की मालकिन थी और छोटी रानी थी वो एक दासी की तरह घर में रहती थी, लेकिन राजा साहब को वो सब नहीं दिखता था। वो जो छोटी रानी थी घर में झाड़ू पोछा बर्तन जो भी गाय गोरू ऐसे करके करती थी, गाय को भोजन देना, गोबर निकालना, थेपले बनाना, ऐसे करती थी। वो जो छोटी रानी थी ये सब काम किया करती थी, रसोई में उनको नहीं जाने देते थे। इनके जो दो पुत्र थे छोटी वाली रानी को, तो उनका बड़ा का नाम था शीत और छोटे का बसंत। शीत और बसंत दो भाई था। ये जो बड़ी रानी थी वो बड़ी रानी शीत और बसंत को थोड़ा सा भी प्यार नहीं करती थी, अपने पुत्र को बहुत लाड प्यार करती थी। जहाँ तक कि शीत और बसंत के बासी रोटी, सूखी रोटी, बासी चावल, भोजन में सूखा रूखा दे दिया करते थे, क्योंकि इसको माँ को रसोई में नहीं जाने देते थे। तो ये जो छोटी रानी थी वो रसोई में नहीं जाती थी और अपने तीनों पुत्र के और राजा साहब के बहुत अच्छे से भोजन कराते थे। एक दिन का बात है कि शीत और बसंत स्कूल में पढ़ने जाता था। स्कूल में पढ़ने जाता था तो उसका परीक्षा था।
शीत और बसंत का परीक्षा था। तो परीक्षा में उसका जो रिजल्ट हुआ उसका अव्वल नंबर आया, सबसे अव्वल था। पूरा स्टूडेंट जितना छात्र छात्राएं थे सबसे अव्वल नंबर था। तो उनका जो शिक्षक थे इनके माता और पिता को बुलाए विद्यालय में कि आप लोग आइए और इन्हें कुछ इनाम दिया जाएगा। राजा बोली, इतने छोटे छोटे बच्चों को मास्टर जी क्या देंगे इनाम? वो बोले कि इतना छोटा बच्चा है पर पूरा मेरा स्कूल में अव्वल नंबर लाया है, तो इसको इनाम देना तो ज़रूरी है। ये जो छोटी रानी थी वो छोटी रानी को राजा ले गए और राजा भी गए, दोनों बच्चे को लेकर गए। तो उसी बहाने दोनों बच्चे को राजा साहब अच्छे अच्छे कपड़े में ले गए स्कूल। जब अच्छे अच्छे कपड़े मिले गए तो बड़ी रानी का बहुत जलन हुआ, बहुत गुस्सा हुई और गुस्सा में पूरा अंदर ही अंदर उसका जल रहा था शरीर। जब राजा साहब घर आए तो रानी कुछ सोचने लगी कि कुछ ना कुछ हमें इसे करना पड़ेगा, क्या करूं कि जिसमें इसको हम पीछे हटा दे, मेरा ज़िंदगी से चल जाए इन लोग। ये जो बड़ी रानी थी वो बड़ी रानी किसी साधु बाबा के पास जाती थी। जो साधु बाबा थे वो जादूगर थे। उनके पास गई बड़ी रानी और जाके बताई कि बाबा मुझे किसी को नज़र से हटाना है, उसे हम कैसे हटा सकते हैं? बाबा बोले, लो एक जड़ी तुम्हें देते हैं, इस जड़ी को पीस कर उसको सिर पर रख देना, तो उस सिर पर रखते ही वो तोता बन जाएगी, वो तुम्हारा नज़र से वो हट जाएगी। बोले कि ठीक है। ये जो बड़ी रानी थी वो अपने छोटी वाली सौतन से बोली, चलो हम लोग गंगा स्नान के लिए जाएंगे और स्नान करके और दोनों बहन लौट जाएंगे, आज का दिन बहुत शुभ दिन है। ये बोली, नहीं हम गंगा स्नान नहीं जाएंगे, हम तो घर पे ही स्नान करते हैं, वो अच्छा लगता है। बोले कि नहीं नहीं चलो मेरे साथ। वो बेचारी जो छोटी रानी थी वो बड़ी रानी के पास गई स्नान करने। जब स्नान करने गई तो ये बड़ी रानी क्या की कि उसको हाथ पे जो जड़ी पीस के रखी थी वो हाथ से उनका सर पे रख दी हाथ, और जड़ी जो थी था वो माथे पर लगा दी। ये बेचारी तोता बन गई, तोता बन गई बन गई और ट्यू ट्यू पूरा टिहकने लगी, चिहकने लगी। वो तोता के रूप में बोलने लगी, तोता के रूप में बोलने लगी और बेचारी फर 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 उड़ने लगी। तो वहाँ के जो राजा था वहाँ उस गांव के और उस राज के कोई और राजा थे, उनके पास ये बेचारी जो तोता थी छोटी रानी, उसके पास चली गई। उसके पास चली गई और उसका जो बेटी थी, एक ही एकलौती बेटी थी, उसका कोई संतान नहीं था। उस उस राजा के जाके दरवाजे पर सोने का तोता बन गया। ये बेचारी जो छोटी वाली रानी थी वो सोने का तोता बन गई और खूब सुंदर देखने में लग रही थी। उसका जो शरीर था हीरा रतन से जड़ गया, क्योंकि जो छोटी वाली रा, रानी थी वो भगवान के भक्त थी, महादेव के भक्त थी। तो महादेव ने सोचे कि तूने तो इसको तोता बना दी है, लेकिन इसको ऐसा कर देंगे कि जिसको जो इसे पोसेंगे, पालेंगे, रखेंगे, बहुत प्यार से चाहत में रखेंगे। वो सोने हीरे का रतन जड़ा हुआ तोता बन गई। तो और पकड़ लिए, आ, राजा पकड़ लिए और राजा पकड़ के और अपने बेटी को दे दी, दे दिए और दे के और बोले कि लो इसके साथ तू खेलना और इसे पिंजरे में रखना। उसकी एक लौटी एक लौती बेटी प्रेमलता थी, वो बेचारी रख ली तोते को और तोते को प्रतिदिन भोजन कराती और पिंजरे में बंद कर दी कि इसको पिंजरा से निकालेंगे तो ये सोने का सुगा उड़ जाएगी। उस सुगा रह गया राजा के, रह गई राजा के पास और ये दोनों भाई पढ़ने गया था। रानी को लगता था कि चलो उसको तो हटा दिए, अब इन दोनों बच्चा को भी किसी तरह से तो नज़र से दूर करना होगा। और इसे भोजन नहीं देने लगे, रूखे सूखे थोड़ा मोड़ा भोजन दे दिया करते थे। लेकिन दोनों जो शीत और बसंत था वो पढ़ने लिखने में बहुत तेज था। और ये जो बड़ी वाली रानी का तीनों पुत्र था वो तीनों थोत भोत था और देखने में अजीब इसका चेहरा था, देखने में नहीं लगता था कि कोई राजकुमार है। इनका चेहरा तीनों पुत्र का बिल्कुल दुबला पतला था और देखने में अच्छा नहीं लगता था। शीत बसंत बहुत सुंदर लगता था देखने में और पढ़ने में बहुत अच्छा था। जब पढ़ के आ रहा था तो ये रानी अचानक उसे गालियां देने लगी। बड़ी वाली रानी उसको जो बड़ी माँ थी अचानक अचानक गालियां देने लगी और गुस्से में दोनों का बहुत पिटाई की। इतना पिटाई की शीत और बसंत दोनों कहने लगा, बड़ी माँ क्या हुआ, कल से तो मेरी माँ नहीं मिल रही है, कहाँ चली गई पता नहीं, और आपने तो कह रहे हैं कि गंगा जी में डूब गया, लेकिन गंगा के तट पर भी गए तो मेरी माँ नहीं थी और मुझे आज गालियाँ दे रहे हैं, अब पीट रहे हैं, मैंने क्या किया। वो रानी कुछ नहीं बोली, हाथ पकड़ के दोनों के राजा के पास ले गई और बोली कि राजा साहब, आपका जो बेटे है लाडला शीत और बसंत, जिसके लेके उगना और डूबना चाहते हैं, जीना मरना उसके साथ चाहते हैं, वो ने वो हमें देखा स्कूल से आते आते मुझे बहुत गालियां देने लगा और मुझ पे मुझ पे हाथ उठाया। इसे आप इसी वक्त जल्लाद को दे दीजिए और जल्लाद इसको कलेजा लाएगा और खून लाएगा, तब हम उस खून से नहाएंगे और कलेजा भूंज के खाएंगे, तब मेरा प्राण को खुशी मिलेगा और आत्मा में शांति मिलेगा और हम इस घर में रहेंगे, नहीं तो इस घर को त्याग करके इसी वक्त चले जाएंगे। राजा बोले, रानी साहब आपकी आज्ञा अनुसार सारी बात किया जाएगा। जितने जो घर में नौकर चाकर थे वो सारी लोग इस बात को सुनकर हर हर आंसू गिराने लगे झरझर और कहने लगे कि पहले तो छोटी रानी पता नहीं कहाँ चली गई, जो घर के लक्ष्मी थी वो घर के लक्ष्मी तो चली गई, जो कि हम लोग के साथ अच्छे से प्यार से बातें करती थी, और ये बड़ी वाली रानी है तो उनका बेटा शीत और बसंत है, उसे मारने को लिए ऑर्डर दे रहे हैं। और राजा साहब भी निर्दयी होकर और बोल दिए कि हाँ हाँ मार दीजिए इसको। अच्छा क्या करूं, जो जल्लाद थे जल्लाद तो उसे पकड़कर और लेकर चले गए, दोनों हाथ बांध दिए शीत और बसंत को। शीत और शीत और बसंत पूछा, भैया आप मुझे कहाँ ले जा रहे हैं? ये जल्लाद बोले, तुम्हें काटने को लिए ले जा रहे हैं भाई, चलो जंगल में चलो और जंगल में तुम्हें काटेंगे। बोले कि चलो कोई बात नहीं, चलो मुझे तो कटना है तो हंसते हंसते कट जाएंगे, लेकिन एक ही बार में काटना, मुझे बार बार छेव मत लगाना गर्दन पे, क्योंकि बहुत दर्द होगा। बसंत कहता है, जरा बड़ा बर्तन लेना खून छानने को लिए, क्योंकि माँ माँ को खून से नहाना बहुत पसंद है, इसलिए बड़ा बर्तन लेना खून छानने को लिए। मेरा जो शरीर है बहुत मोटा है, खून ज़्यादा निकलेगा, मेरा शरीर हड्डा गड्ढा है, क्योंकि जो बड़ी माँ थी वो मुझे घी में भोजन बना के दिया करती थी, घी में खाना बनाती थी और हमको दिया करती थी, इसीलिए उनका पुत्र पतला है और हम लोग बहुत मोटे हैं, थोड़ा बड़ा बर्तन लेना। ये जो बेचारा जल्लाद था उसका आंखों से आंसू गिरने लगा और बोला, चलो चलो हम बड़ा बर्तन ही ले लिए हैं। जब जंगल में आया तो दोनों का वस्त्र उतार दिया। वो जल्लाद जल्लाद दोनों का वस्त्र उतार दिया, नंगे वस्त्र कर दिया। ये दोनों बच्चा कहता है कि भैया मेरा वस्त्र क्यों उतार दिया, मुझे काटे हुए तो बिना वस्त्र के। जल्लाद बोला, हाँ हाँ बिना वस्त्र के काटेंगे, चुपचाप रहो, पहले जो करते हैं वो करने दो। पौधों में से बहुत बड़ा बड़ा छाले छुड़ाया और छाले छुड़ाकर और पूरा शरीर में दोनों का बांध दिया छाला। जो छाला था, छलटा होता है पौधा का, वो दोनों का शरीर में बांध दिया और बांध के और बोला कि देखो तुझे हम जब जन्म लिया था तो हम गोद में खिलाए हैं, अपने हाथों से तुम्हारा कपड़ा धुले हैं और तुम्हें गाय का दूध पिलाए हैं। तुम्हारी माँ जो थी हम पर छोड़ दिया करती थी और गाय गोरू का सेवा करती थी। हम लोग गाय दूह कर और तुम्हें अपने हाथों से दूध पिलाए हैं। आज जिन हाथों से हम दूध पिलाए हैं, जिन हाथों से गोद खिलाए हैं, उसी बालक को हम कैसे दो खंड कर सकते हैं? ये मुझसे नहीं होगा, हम ऐसा नहीं कर सकते हैं। तुम्हें जो ये वस्त्र है वो वस्त्र हम ले लिए हैं इसलिए कि रानी को देंगे, और तुम्हें छाला पहना दिए हैं कि कोई नहीं कह सकता है कि ये राजकुमार है। और जो उनके पास धोती था वो धोती का दो खंड कर दिए जल्लाद, और दोनों के आधी आधी धोती पुतली के रूप में पहना दिए और ऊपर से छाला से झाँक दिए और बोले, जाओ भाई, तू इस जंगल से बहुत दूर चल जाना अपना राज से, कि जिसमें तुम्हारे जो कोई दिख ना सके, तुम्हारी रानी जो बड़ी माँ है वो कभी नहीं तुम पे नजर पड़े, तुम्हारा मुंह देखियो। बोला, ठीक है, आप चिंता मत कीजिए, हम चले जाएंगे इस राज को छोड़कर, आप चिंतित न होइए। ये जो जल्लाद था वो जल्लाद क्या किया कि शीत और बसंत का कपड़ा ले लिया और जो बर्तन लिया हुआ था हाथ में वो बर्तन भी उठा लिया और वहां से चलने लगा। तो जल्लाद दोस्त जो थे वो अकेले नहीं थे, चार थे, चार थे। तो आगे चलने लगे चारों जल्लाद। तो एक बहुत बड़ा भयानक भयंकर कुत्ता पर नजर पड़ा। कुत्ता पर नजर पड़ा तो क्या किया कि चारों मिलके उस कुत्ते को मार डाला, मार डाला और मारकर और उसी का खून छान लिया और उसका चीर फाड़ के कलेजा निकाल लिया और बोला कि चलो, रानी तो बोली थी कि शीत और बसंत का खून चाहिए और कलेजा चाहिए, लेकिन हम इस कुत्ते को कलेजा निकाल लेंगे, निकाल लिए और खून छान लिए, यही रानी को दे देंगे, रानी आज पूरा अच्छा से मांस बना के खाएगी। कुत्ता के मांस भी ले लिया और कलेजे ले लिया और खून ले लिया और चारों मिलके वहां से चल दिया। इस इसी का शर्ट में उसका मांस बांध लिया, कलेजा बांध लिया, ले जाके रानी को दे दिया। बोला, रानी साहब लीजिए, एक का शर्ट में कलेजा बंधा हुआ है और एक का शर्ट में मांस बंधा हुआ है और इस बर्तन में शीत बसंत का खून है, लीजिए आप स्नान कर लिए। रानी साहब क्या किए कि खुशी खुशी उस रक्त से पहले स्नान किए और कलेजा को भूंज भूंज के अपने तीनों बेटे के खिलाए और अपने खाई, मांस भूंज भांज के खाई और पूरा खुशियाँ मनाई। अपने बेटे को नए नए कपड़े पहनाई, अपने भी नए वस्त्र पहनी और राजा को भी बोली कि राजा साहब आज हम लोग खुशी का दिन मनाएंगे। राजा बोले कि हाँ, हम लोग आज खुशी का दिन मनाएंगे। राजा साहब, रानी साहब और तीनों जो पुत्र था वो तीनों मिलकर बहुत खुशी का, बहुत खुशी मिला उसे कि आज शीत और बसंत मर गया। ये जो दोनों बालक था वहाँ से चलने लगा। चलते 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 बहुत दूर चला गया। जब बहुत दूर चला गया तो शीत, ये बसंत का बहुत जोरों से प्यास लग गया। बहुत जोरों से प्यास लग गया तो सोचने लगा कि हमें प्यास लग गया है। बोला भैया हमें बहुत जोरों से प्यास लग गया है, कहाँ पानी पिएंगे भैया, पानी तो कहीं नज़र नहीं आ रहा है। वो बेचारा जंगल में था। ये बसंत कहता है हमें प्यास लग गया। तो शीत बोला कि ठीक है भाई, इसी ब्रिज के नीचे तुम बैठो, हम आते हैं पानी ढूंढकर। वो बेचारा पानी ढूंढने चल दिया। पानी ढूंढने को लिए जब चल दिया तो एक तालाब पर नज़र पड़ गया। तालाब पर नज़र पड़ गया तो बेचारा सोचा कि मेरे पास जो सर में पैर में छाला बांधा हुआ है उसको दो छाले को मिला देंगे और उसमें पानी भर लेंगे, दोनों तरफ से पकड़ लेंगे तो थोड़ा सा पानी मेरे छाले में अट जाएगा, अपना भाई को पिला देंगे। वो बेचारा छाला डुबा ही रहा था कि एक उस राजा के पुत्र नहीं था, उस राजा के राज में पुत्र नहीं था। तो वहाँ का जो सब हाथी था, गजमोती हाथी, उस हाथी का नाम गजमोती था। तो वहाँ के राजा बोले कि भाई हम लोग, हमें पुत्र नहीं है, कोई मेरा राज सिंहासन पर बैठना चाहते हो तो मेरा राज सिंहासन पर बैठ जाओ। ये सारा लोग बोले कि नहीं, हम लोग आपके राज सिंहासन पर नहीं बैठ सकते हैं, जिसके लीलार पे राज तिलक रहेगा वही आपके राज सिंहासन पर बैठ सकता है। बोले कि तो ये कैसे पता चलेगा? बोले कि जो गाज मोती आपका हाथी है उसको एक माला दे दीजिए, वो सूंड में माला लेगा और जिसको गले में पहरा देगा वही राजा बनेगा। सारे लोग बोले तो राजा इस बात से स्वीकार लिए और सहमत थे। गजमोती हा-, हाथी को एक माला दे दिए और माला देकर और सारे लोग पीछे हाथ आगे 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 हाथी, इसी शीत के पास वो हाथी आ गया और हाथी इसको तालाब में पानी भरते हुए गले में आकर दौड़कर डाल दिया। हाथी को लगा कि इसी को तो लीलार पे राज तिलक है और यही तो राजा बनने योग है, इससे बढ़िया राजा कौन बन सकता है, ये तो हमें बहुत सुंदर दिख रहा है राजा बनने लायक, इसका तो बुद्धि बहुत तेज है। ये जो शीत था वो चिल्लाने लगा और बोला, हाथी उठा लिया, अपना सूंड में लपेट लिया बालक को, शीत को, और आके सबके बीच में लाके धर दिया। उसे सारी लोग राजा मान लिए। हाथी अपने सूंड से ही वहां से भी उठा लिया और उठाकर राज सिंहासन पर बैठा दिया। राजा साहब अपने हाथों से राज मुकुट पहना दिए और राजगद्दी उसे सौंप दिए और सारी लोग उसे राजा मानने लगे। वो बेचारा बहुत चिंतित था, बहुत दुखी था कि मेरा भाई बसंत कैसे होगा, वो तो छोटा भी है और हम बड़े हैं, हम मुझे तो यहाँ इन लोगों ने अपने राजा मान लिए हैं, मुझे राज भी चलाना है और कैसे हम उसके पास जाएं, मैं इन लोगों से क्या बताऊं, क्या कहूं। बेचारा बहुत दुखी था, लेकिन रो भी नहीं सकता था, किसी किसी से कह भी नहीं सकता था, किसी को बता भी नहीं सकता था, दिखा भी नहीं सकता था। क्या करता बेचारा शीत, वो धीरे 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 अपना भाई को भूल गया और राजपाट चलाने लगा। राजपाट चलाने लगा। उससे प्रजा बहुत खुश थे। और ये जो बसंत था, वो बसंत उसी ब्रिज के पास जब शाम हो गया तो पूरा चिल्ला चिल्ला कर रोने लगा, चिल्ला चिल्ला कर रोने लगा। रोते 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 उसे नींद आ गया। सुबह हुआ तो सुबह फिर अपना भाई शीत भाई शीत कह के और रोने लगा। इतना रोया इतना रोया कि रोते रोते वो बेहोश पड़ गया। बेहोश पड़ गया तो उस जंगल में एक कुटिया था, एक कुटिया था। उस कुटिया में साधु बाबा रहते थे। साधु बाबा रहा करते थे। वो साधु बाबा बाग बगीचा में घूम रहे थे, जंगल में घूम रहे थे। घूमते घूमते इस बालक पर नजर पड़ गया तो देख रहे हैं कि एक बहुत सुंदर बालक है, लेकिन पूरा छाला पहना हुआ है, इसको तो लगता है कोई नहीं है। वो गोद उठा लिए, उन्हें दया लग गया। जब दया लग गया तो गोद में उठा लिए और कहने लगे कि अरे ये बालक तो बेहोश है। वो ले गए अपने कुटिया में, उसके मुंह पे पानी मारे, छींटे दिए पानी का और उसे आंखें खुला तो उसे पानी पिलाए। तो वो भाई भाई कहने लगा, शीत शीत भैया कहाँ गया? सारा लोग बोले कि तुम्हें शीत भैया नहीं है, पानी पी लो, कुछ भोजन कर लो। वो बेचारा बाबा के कुटिया में रहने लगा। उसकी जो माँ थी वो राजा के घर में तोते बन के रह रही थी और ये बाबा के कुटिया में अब ये जो शीत था ये राज चलाने लगा। तब की गुरु भाई बहन अब यहाँ इसके माता पिता के कथा कहते हैं कि इसको जो माता पिता थे तो शीत और बसंत के घर से जाते ही इसके माता पिता धीरे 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 गरीब होने लगे, गरीब होने लगे। इसको जो माँ थी उसे अन्न बिना भटकना पड़ा, और तीनों जो भाई थे वो भाई अंधे हो गए। तीनों भाई जो सौतेले भाई थे वो तीनों भाई अंधे हो गए। माता अन्न के बिना तड़पने लगी। इसका घर में जैसे लोग कहते हैं कि बजड़ पड़ गया, तो उसका घर में बजड़ पड़ गया, कोई चीज नहीं रहा, सब कुछ अपने आप बिखरने लगा, कुछ भी उसका घर में नहीं रहा। अन्न धन लक्ष्मी सब अपने अपने रास्ता देख लिए। राजा साहब जो थे वो क्या किए कि जब उनका घर में कुछ नहीं था तो चले गए सन्यास बन के साधु के आश्रम में, और साधु के आश्रम में जाकर रहने लगे। रानी एक दिन अपने पुत्र को लेकर और रानी प्रतिदिन भीख मांगने लगी और भीख मांग मांग के तीनों बच्चे को भोजन कराती थी, क्योंकि तीनों जो बच्चा था, पुत्र था रानी का, वो तीनों अंधा बन गया था, क्योंकि इन्होंने दोनों पुत्र को, इनका अपने सौतन को पुत्र को काटने को लिए बोली थी, इस कारण भगवान उसे दंड दिए, तीनों पुत्र अंधा बन गया। और एक दिन वो भिक्षा मांगने जा रही थी तो नदी के अरार से जा रही थी, आगे आगे उसको जो माँ थी वो आगे आगे हो गई और पीछे से तीनों भाई भी जा रहा था। वो रानी देखी थी लेकिन उसे ध्यान भटक गया और रूप बनाना पड़ा कि हम किस रूप से बनाएं कि जो मुझे भिक्षा ज़्यादा मिले। तो अपना घर में रहती थी रानी तो थोड़ी अच्छी से रहती थी, लेकिन जब मांगने जाती थी तो अपना रूप बदल लिया करती थी, फटी पुरान पहन लेती थी और जाती थी भीख मांगने। तीनों जो पुत्र थे वो पुत्र क्या हुआ कि तीनों पुत्र गंगा जी में डूब गया और तीनों पुत्र का मृत्यु हो गया। जब तीनों पुत्र का मृत्यु हो गया तो ये पूरा हाय हाय करके चिल्लाने लगी। इसका माँ चिल्लाते चिल्लाते घर आ गई, लेकिन घर आ गई तो क्या इसको दुख थोड़ी दूर हो गया, दुख तो और ज़्यादा हो गया। गुरु भाई बहन ये भीख मांगते रही और खाते रही और घर में गुजारा करते रही। राजा भी घर छोड़ दिए, घर में कोई न रहा, बिल्कुल ये रानी अकेली पड़ गई। जब अकेली पड़ गई तो अकेली ही भीख मांगते खाते रह गई। और ये जो शीत था तो शीत अपना राज चलाते रहा। इसको जो माँ थी जिस राजा के घर में, उसका एक बेटी थी प्रेमलता। तो प्रेमलता थी जो बहुत सुंदर थी, बहुत अच्छी लड़की थी, इतना सुंदर इतना सुंदर कि उसको रूप देखकर लोग मोहित हो जाते थे। तो जो प्रेमलता थी वो अपने जो तोता था, तोता थी, वो तोता से कहती कि तोता बोलो देखो मेरा सुंदर कैसा चेहरा है। तो तोता कहती हाँ रानी साहब राजकुमारी तुम्हारी तो चेहरा इतना सुंदर है कि लोग देखते ही दीवाने हो जाएंगे।
देखो आज मेरा विवाह होने को लिए आज मेरा बरमाला होगा, जयमाला का तैयारी हो रहा है, स्वयंवर रचा रहा है, देखो तो हम जयमाला लेकर जाएंगे तो मुझे राजकुमार पसंद करेगा? बोले कि हाँ पसंद करेंगे। राजा साहब उसके जो पिता थे प्रेमलता को, वो स्वयंवर रचा दिए अपने बेटी के शादी के लिए। बेटी के शादी के लिए स्वयंवर रचाए कि जो वर मेरा बेटी पसंद करेगी वही वर से मेरा बेटी को शादी होगा। तो प्रेम बोल प्रेमलता बोली अपने तोता से कि बोलो तोता हम क्या पहनूं? ये तोता बोलती है हाथों में चूड़ियाँ पहन लो, मांग में टीका पहन लो, नाक में नथिया पहन लो, गले में हार पहन लो और रेशम की साड़ी पहन लो, पैर में पायल पहन लो। बोले कि ठीक है। वो पूरा तैयार हो गई। पूरा तैयार हो गई तो ये तोता कहती है कि अब बोलो हम कैसा दिख रहे हैं? ये बोले कि तुम तो अच्छी दिख रही हो, लेकिन तुम्हारे लायक इस उम्र में एक भी वर नहीं है। बोलो अपने पिता से कि जो मुझे गजमोती ला के देगा उसी से हम शादी करेंगे। वो लड़की सारा श्रृंगार उतार दी और अपने पिता से जाके बोली, पिताजी इस सोमर में जितने राजकुमार आए हुए हैं उनसे जाके बोलिए जो मुझे गजमोती का माला ला के दे देंगे उन्हीं से हम शादी करेंगे। उसके पिता बोले कोई बात नहीं बेटी, अभी रख देते हैं इस बात को। वो सारे राजकुमार आए हुए राजाओं से बोले कि राजा सबसे हम मेरा अनुरोध है, प्रार्थना है कि जो गजमोती का माला देंगे उसी गजमोती से, उसी लड़का से हम शादी करेंगे अपने बेटी को। सारे लोग वहां से चल दिए गजमोती लाने को लिए। जहां हाथी पोसाता था, झुंड था, वहां गए गजमोती खोजने, लेकिन कोई हा, हाथी गजमोती नहीं था। हाथी के झुंड में जब गए इन लोग राजाओं, तो सबके हाथी पूरा, किसी को पैर तोड़ दिया, किसी को हाथ तोड़ दिया, किसी को माथे फट गया, पूरा चोट घायल हो गए। ऐसा जब जिस राज में शीत था, राज करता था, उसी राज में ऐसा घटना घटा। जब शीत को ये पता चला तो क्या किए कि राजा पर, राजा के राज पर चढ़ाई कर दिए। राजा के राज पर चढ़ाई कर दिए। इसे तो नहीं पता था कि मेरी माँ उसके घर तोता बन के रह रही है। राजा के राज में चढ़ाई कर दिए और चढ़ाई करके और राजा से लड़ाई लड़के राजा के राज जीत लिए और ये जो बेटी प्रेमलता थी उसको जीत लिए, वो बंदी बना लिए और बंदी बना के और लेकर चले गए और बोले कि राजा आपका राज मेरा हुआ, लेकिन आपने जो गलत किए थे उसका परिणाम आपकी बेटी जा रही है, इसको बंदी बनाकर ले जा रहे हैं। जब मुझसे युद्ध कीजिएगा और मुझसे जीतिएगा तो अपना बेटी को वापस ले आइएगा। ये जो ये शीत था वो लड़की को ले आया अपना घर, अपना घर ले आया। अब रह गया बसंत। बसंत जंगल में था, तो जंगल में था तो एक चिड़िया था, बुलबुल। बुलबुल चिड़िया था और उनकी पत्नी थी बुल्लू। बुलबुल दोनों पक्षी पक्षी थे, तो दोनों अपना घोंसले में थे, तो आपस में बात कर रहे थे कि देखो एक राजा है, उसका बेटी है प्रेमलता, तो वो उसको घर एक तोता है, सोने का तोता, तो जो तोता कहती है वही वो राजकुमारी करती है। तोता बोली है कि गजमोती का माला तुम्हें जो ला देगा उससे तू शादी करना। तो ये उसकी पत्नी कहती है, प-, पति बोले कि तो गजमोती कहाँ मिलेगा? तो बोले कि देखो एक नील नदी है, नील नदी है, वहाँ पे एक छोटी सी पहाड़ी है, छोटी काली पहाड़ी है, काली पहाड़ी से सफ़ेद झरना गिरता है, वो दूध का झरना गिरता है, और वही नील नदी में एक कमल का फूल खिलता है, और कमल के फूल जो तोड़ेगा तो कमल के फूल के पास जो जाएगा तो उसी कमल के फूल के अंदर वहाँ पर एक हाथी है, हाथी में गजमोती माला है। बोले ये जो बसंत था वो सारी बातें सुन लिया, सारी बातें सुन लिया और पक्षी से बोला कि बुलबुल तूने मेरा मदद करोगे, हम जाएंगे उसे लाने को लिए। बोला कि हाँ हम मदद करेंगे, हम लाने में मदद करेंगे, लेकिन सबसे पहले इस वृक्ष है, ये वृक्ष से बोलो कि मुझे एक राजा का सुंदर वस्त्र दो। वो वृक्ष से प्रार्थना करके बसंत बोला कि हे वृक्ष देवता, आप मुझे राजा का सुंदर वस्त्र आभूषण दे दीजिए तो हम पहनकर राजकुमार बनके और गाजमोती लाने जाएंगे। तो वो जो वृक्ष था वो सुंदर वस्त्र दिया और वृक्ष से वृक्ष के नीचे सुंदर वस्त्र आभूषण भी राजा के मिल गया। ये पहन लिया बसंत। बोला कि जाओ जिस संत के पास रहते हो, साधु जो चूटा रखते हैं उस चूटा के ले आओ और उस चूटा के अपने हाथ में ले लेना। बोले ठीक है। उस जाके अपने बाबा का चूटा हाथ में ले लिया बसंत और चल दिया उस नदी के पास। उस नदी के पास छोटी सी जो काली पहाड़ी थी, तो उस पहाड़ी के पास नीलकमल जो फूल था उस उसे पा, उसके पास धीरे धीरे ये चल गया। नदी में हेल गया बसंत, नदी में हेल गया और नदी में हेल कर और अपना जो चूटा था वो चूटा, पक्षी बोली जाओ चूटा उस कमल के फूल के ऊपर रख देना। तो चूटा ये राजकुमार रख दिया फूल के ऊपर, तो वहाँ पर से जो दूध का झरना था वो भी खत्म हो गया और फूल था वो भी खत्म हो गया, एक सुंदर सा हाथी था वो भी खत्म हो गया। और अपने आप वहाँ आवाज़ निकलने लगा, एक मनुष्य का आवाज़ कि भाई तू कौन हो, क्या राजकुमार हो और तूने गाजमोती का माला ने लेने आए हो? वो बोला कि हम राजकुमार नहीं हैं, एक संत के सेवक हैं, हम जंगल में रहते हैं, हमें अपने हम यही चाहते हैं कि गाज मोती का माला मेरा दिल में समा जाए, मेरे मन में रहे और मेरे हाथ हाथ में आकर मेरे साथ चले। जो गजमोती था वो हाथों में राजा के आ गया और ये राजा जो ये बसंत था ये ले लिया गजमोती माला और अपना त्रिशूल वहाँ से चल दिया। वो जो दोनों बुलबुल पति पत्नी पक्षी था वो दोनों आगे आगे और ये बसंत पीछे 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 पीछे। और राजा के घर गया तो राजा के घर गया तो पता चला कि वो जो लड़का है वो आया है खोजने। और वहाँ के प्रजा से पूछा, राजा से पूछा तो राजा बताए कि मोती लेके आया है। राजा बताए कि उसे तो शीत नाम का एक लड़का कैद करके लेकर चला गया है बंदी बनाकर। बसंत को खुशी हुआ कि शीत जो है मेरा भाई है, सीधा महा उसके राजमहल चला गया पता करके और राजमहल के बाहर खड़ी हो गया। और ये जो शीत था उसे उस जंगल में शिकार करने गया, उसी ब्रिज के नीचे गया तो उसे याद आया कि मेरा भाई इसी ब्रिज के नीचे था और मुझसे बिछड़ गया है। वो बेचारा चिंता में इधर उधर खोजा, लेकिन बारह वर्ष बीत चुका था उस वक्त, बारह वर्ष बीत चुका था तो बेचारा वापस आ गया, वापस आ गया और उसे भाई नहीं मिला। वापस आया, उसके तो राजमहल में बहुत सारे नौकर चाकर थे, बहुत सारे दाय दासियां थे और जहाँ तक कि शीत का शादी भी हो चुका था, शीत का शादी भी हो चुका था और बसंत यहाँ साधु संत के साथ कुमारा था। तो वो बेचारा गुस्से में जाकर अपना कमरा में बंद करके और चुपचाप रो रहा था। सात रात सात दिन लगातार वो बेचारा बंद कमरा करके और रोते रहा। और उसके घर के आगे बसंत जो था वो बसंत इंतजार करता रहा और ये चिट्ठी में लिख के भेजा कि जाओ इस शीत के दे देना और राजा को और बोलना कि वो प्रेमलता को आज़ाद कर दे। लेकिन उसके पास तो चिट्ठी गया ही नहीं, तो आज़ाद कैसे करता। जब आठवां दिन बीत गया तो ये जो शीत था वो शीत का बहुत गुस्सा हुआ, बहुत गुस्सा हुआ और सोचा कि चले भाई से मिलने। लेकिन आठवां दिन ये बसंत जो शीत तो जो था वो खोल दिया अपना गेट और बसंत आगे गुस्सा में था कि मुझसे मिलने नहीं आया। शीत के शीत जब दरवाज़ा खोला तो इसे ये चिट्ठी मिला, तो चिट्ठी में नीचे लिखा हुआ था, बसंत, हम बसंत चिट्ठी दे रहे हैं और प्रेमलता के जो गज मोती का माला है वो लेकर आए हैं, लेकिन उसे आज़ाद कर दो। जब ये शीत सुना शीत सुना तो दौड़े दौड़े अपना भाई के पास चला गया और भाई के पास जाकर और गले में लिपट गया और बोला कि भाई तू कहाँ रह गया था। वो बेचारा अपना दुख भरी बातों सुनाया कि भाई हम तो एक साधु संत के पास रह रहे थे और आज हम गजमोती माला लेकर आए हैं प्रेमलता के आसरा पूरा करने को लिए। बोले कि भैया भाई अच्छा बात है, तूने गजमोती ला है, लेकिन उसे तो हम बंदी बना कर रखे हैं। बोला उसे आज़ाद कर दो और उसका महल भेजा दो। तब तक इसे पता चल गया कि जो सुगा को पता चल गया, सुगा बोला अपने प्रेमलता रानी से कि राजकुमारी तुम्हारे लिए आज खुशखबरी है। बोली क्या? तो आपके लिए गजमोती माला आ गया है। बोले कि हाँ अच्छा है, अब मेरा विवाह हो जाएगा और हम अपना राजमहल चल जाएंगे। वो जो लड़की थी उसे राजमहल भेजा दिया गया। लेकिन जब राजमहल भेजा दिया गया तो वो लड़की खुश थी, अपने जो सुगा था वो सुगा के नहनाने लगी, दूध दूध और हल्दी गरम कर हल्दी पीसी और दूध कच्चा दूध से सुगा को स्नान करा रही थी कि अच्छा राजकुमार ये सुगा ढूंढी है, इसको कहने से ही मेरा राजकुमार मिला है। तो हाथ उसके सर पे हाथ फेरी तो वो जो जड़ी था वो जड़ी पिसा हुआ रखा तो जड़ी तो धुल गया, तो ये एक राज रानी बन गई। राज रानी बन गई तो ये बेचारी राजकुमारी थी प्रेमलता, वो डर गई और सोची कि अरे अब मैं क्या करूं, ये तो नारी बन गई, ये आखिर कौन हो सकती है। डर गई और डर के कहती है कि भाई तुम कौन हो? ये बोली आप नहीं जानते, हम एक राज रानी हैं, हम शीत और बसंत के माँ हैं। ये सोची कि अरे बसंत से तो मुझे शादी हो रहा है और शीत मुझे कैद कर लिया था, तो इसका मतलब उसी को माँ ही है। बारात आ गया, बसंत बारात आ, बारात, बसंत बारात लेकर आ गया। उस बारात में शीत भी था, धूमधाम से बाराती साजा अपने भाई को और जयमाला हो गया, शादी हो गया। जब शादी हो गया तो अपने पिता से बोली, पिताजी हम अपना डोली में अकेला जाएंगे, मेरे साथ कोई नहीं। बोले कि अच्छा क्यों अकेला जाएगी? बोले हाँ पिताजी हम अकेला जाएंगे। बोले ठीक है तू अकेले चल जाना। इसको जो पिता थे उसको लिए अकेले डोली बन मंगवाए और उस डोली में अपने बेटी को बैठा लिए। ये जो लड़की थी अपने सास को साथ में बैठा ली। या ये तो जान रही थी कि ये मेरी सास है, अपने सास को साथ में बैठा ली और सास में बैठा साथ में बैठा ली और बैठाकर और लेकर चली गई। वो जो बसंत था वो बसंत अपना डोली में चला गया, अपना डोली में चला गया और जाकर घर पहुंच गया। जब घर पहुंच गया तो वहाँ डोली के परछन के लिए खोले डोली, तो डोली खोले तो देख रहे हैं कि एक और है। ये लड़की को परछने से पहले ये राजकुमारी उतर, ये राजरानी उतर गई और उतर के और कहने लगी, मेरा शीत बसंत बेटा कहाँ है? मेरा बेटा शीत बसंत मेरे पास आओ। माँ का बोली सुनकर ये जो बसंत था उसको शादी हुआ था, पहले परछन नहीं पहले माँ के गले में लपट गया। और ये जो शीत था वो भी अपने माँ को गले में लिपट गया और लिपट के और कहने लगा, माँ तू कहाँ थी? बारह वर्ष बीत गया माँ, आज तू मुझे मिली है। एक बोली, बेटा हम तो प्रेमलता के पास थे एक सूगा बन के, जो तुम्हारी बड़ी माँ थी वो बड़ी माँ मुझे सूगा बना दी थी बेटा, और सूगा बना के मुझे उड़ा दी थी। तो हम राजा के राजमहल में चले गए थे, तो प्रेमलता मुझे रखी थी बारह बरस से अपने पिंजरे में बंद करके रखी। वो तो बेचारी अनजाने में थी, लेकिन कल अचानक वो नहलाने लगी, हमको इशारा पे वो चलती थी, जो कहते थे उसे वो मानती थी। तो उसको हम बोले थे, हम ही बोले थे कि गजमोती का माला जो लाएगा उससे तू शादी करना, लेकिन मुझे नहीं पता बेटा कि तूने गजमोती का माला लाया था। तो आज हम इसी के कारण जिंदा थे और मुझे यही अपना दोस्त मानकर रखी थी। बेचारी खुशी खुशी राजमहल के अंदर गई, जो उसको बेटा का घर था शीत शीत का, अंदर गई। अंदर जाकर और परछन का दाई लोग सजाए थे थाली, उसकी बहू जो बड़ी बहू थी वो थाल सजाई थी। ये बेचारी रानी हाथ में थाली ले ली और थाली लेकर और अपने बहू को परछन की। दोनों सास बहू मिलके दोनों बहू को परछन की। पहले बड़ी बहू शीत के पत्नी के आरती उतारी, उसके बाद बसंत के पत्नी को आरती उतारी और दोनों बहू के गिरी प्रवेश करवाई अपने हाथों से। पहले से बसी बसाई बहू को भी गिरी प्रवेश करवाई सास, और पीछे वाले को भी। जब दोनों बहू घर में आई, दोनों भाई एक जगह हो गए, तो बोले कि भैया आज चलो नदी के नदी के ओर घूमने चलते हैं। तो दोनों नदी के ओर घूमने गए। जब दोनों नदी के ओर घूमने गए तो बालू पे लात पड़ा। बालू पे लात पड़ा तो बालू पे बहुत गुलगुल उसे लगा। तो कह रहा है, उस बालू में से आवाज आ रहा है कि भैया दोनों एक जगह मिल गया, मुझे छोड़ दिया। शीत और बसंत चकचहा के कहने लगा कि भैया यहाँ पर कोई आवाज आता है। वो खोदने लगा जमीन को तो तीन सोने का मछली मिला। तीन सोने का मछली मिला। तीनों मछली को लेकर वो घर आ गया। शीत बसंत घर आ गया और मछली हाथ में दिया अपने माँ को, माँ ये सोने का मछली हाथ में ले लो और इसे जाके बना दो माँ भोजन। ये तो जिंदा मछली है, भोजन देख, देखने में लगता है सोने का, पर ये सोने का नहीं है माँ, ये तो मछली है। जब उसको माँ हाथ में ली तो सौतन का तीनों पुत्र था जो कि गंगा में डूब के मर गया था, तीनों पुत्र था, वो तीनों पुत्र नौजवान वहां खड़ी हो गया, अपने माँ के चरण में लिपट गया, बड़ी छोटी माँ के, और बोला माँ भैया को तो मेरे माता ने मारने को लिए ऑर्डर दिया था, लेकिन आज हम भैया को देखकर बहुत खुश हो गए माँ, और मेरी माँ पता नहीं किस हाल में है और मुझे माँ से ज़रूरत नहीं है। माँ के कारण हम बहुत दिन अंधा बन के रहे माँ, आ, सात वर्ष अंधा बन के रहे और पाँच वर्ष मछली बन के रहे माँ, बालू के तर में मुझे पानी नहीं मिला माँ। अब हम नहीं चाहते हैं कि उस तरह कष्ट भोगे। ये जो शीत और बसंत था वो राज वापस गया और इसके जो पिता थे वो पिता ये बात सुनकर घर लौट गए शीत और बसंत के पास कि मेरा पुत्र जो है वो मरा नहीं था, जिंदा है। वो शीत और बसंत के पास आ गए। ये जब दोनों गया देखने तो देख रहा है कि जो बड़ी रानी थी उसका तो पूरा लाखों लाख पिलुआ उसका शरीर में लटका हुआ है, भिन भिन माछी लग रहा है और उसका शरीर से बदबू आ रहा है। वो दोनों जो पुत्र थे वो दूध भात जाके खिलाए और खिला के बोले माँ तू इसी बिस्तर पर लेटे रहना, तुम्हारे लिए हम दो नौकर भेजवा देते हैं। शीत और बसंत दोनों उसके लिए नौकर दो ठो भेजा दिए और सारा परिवार शीत के जो राज, जिस राज में शीत रह रहा था उसी राज में रह गए। लेकिन माँ के पास जो बड़ी माँ थी उसके पास तीनों नहीं बेटे गए, नहीं इन लोग दोनों गए और नहीं उसकी सौतन, नहीं उसके पति। जो उसको गति होना था वो अकेला ही हुआ। ये सारा परिवार मिलजुल कर एक जगह रहने लगे। गुरु भाई बहना, जो जैसा करते हैं वैसा पाते हैं। ये शीत और बसंत की कहानी कोई गलत कहानी नहीं है, वो सच्ची कहानी है और अनोखी कहानी है। गुरु भाई बहना, इसे पूरा सुनिए और रहस्य जानिए। हर हर महादेव, घर घर महादेव।